छोटे बच्चों के अंदर होने वाला asthma या जिसको हम बोलते हैं बचपन का asthma, Child asthma, इसको हम परमानेंटली कैसे ठीक कर सकते हैं और उसके अंदर भी होम्योपैथी की मेडिसिन इस asthma से आपको कैसे परमानेंटली छुटकारा दिला सकती है, होम्योपैथी की मेडिसिन को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, यानी क्या तरीका है उसका, और आप अगर दूसरी दवाइयाँ ले रहे हैं तो उसके साथ में इनका इस्तेमाल किस तरीके से आपको करना चाहिए। अगर आपका बच्चा बार बार इनहेलर या पंप का इस्तेमाल कर रहा है तो उससे कैसे छुटकारा पा सकते हैं, ये तमाम जानकारी इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे, तो इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा। मैं हूं डॉक्टर रामदेव लमोरिया, जोधपुर राजस्थान इंडिया से एक होम्योपैथी कंसल्टेंट, और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Paras Homeopathy में। छोटे बच्चों के अंदर बार बार सर्दी, खांसी, जुकाम या न्यूमोनिया की समस्या रहती है, लेकिन उनके अंदर कुछ बच्चे अस्थमेटिक बन जाते हैं। उनको बार बार सांस लेने में तकलीफ होने लग जाती है, बार बार उनको तकलीफ होती है, थोड़ा सा भी एक्शन करते हैं या थोड़ी एक्टिविटी करते हैं उनका सांस फूलने लग जाता है, छाती से आवाज़ें आने लग जाती है, काफ़ी सारी खांसी आती है, उसके साथ बलगम निकलता है। ये समस्या अगर छोटे बच्चों में होने लग जाती है तो हम क्या करते हैं, उनको धीरे धीरे दवाइयों का आदी बना देते हैं, इन्हेलर का इस्तेमाल करते हैं। बार बार इन्हेलर लेने की वजह से बच्चों की लंग्स कैपेसिटी कम हो जाती है, बच्चे ग्रोथ करना रुक जाते हैं, वो बिल्कुल एकदम से दुबले पतले नज़र आने लग जाते हैं, उनके खाने पे इफेक्ट आता है, उनकी एपेटाइट कम हो जाती है। इसके अलावा उनका जो मेंटली डेवलपमेंट होता है उसके अंदर भी काफ़ी इफेक्ट आता है। तो आप चाहते हैं आपका बच्चा अगर अस्थमेटिक है तो उसके अंदर होम्योपैथी की मेडिसिन किस तरीके से वर्क करती है, आगे हम आपको बताएंगे। उससे पहले बात करते हैं कि ये बच्चे जो अस्थमेटिक होने का मूल कारण क्या है। अगर आपके बच्चे को बार बार कोई वायरल इन्फेक्शन हो रहा है, बार बार सर्दी खांसी जुकाम की शिकायत है, बच्चे की इम्यूनिटी यानी रोग प्रतिरोधक जो क्षमता होती है वो कम होती है, या फिर आपके अंदर जेनेटिकली ऐसा चला आ रहा है, उनके पेरेंट्स को अगर asthma की शिकायत है तो छोटे बच्चों में भी हो सकता है, लेकिन छोटे बच्चों में तभी होगा जब बच्चों की या तो इम्यूनिटी कम होगी या फिर बच्चे बार बार वायरल के शिकार होंगे, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन हो जाता है या न्यूमोनिया की शिकायत होती है तो उनको दिक्कत होने लग जाती है। अगर आपके बच्चे के अंदर asthma की शिकायत है तो इनिशियली स्टेज में आप उसको कैसे पहचान पाएंगे? अगर आपका बच्चा थोड़ा सा भी दौड़ता है, चलता है तो सांस फूलने लग जाता है, छोटी छोटी सांस लेने लग जाता है, रैपिड ब्रीदिंग करता है, बुड़बुड़ी यानी कि छोटी छोटी सांस के साथ में बार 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 सांस लेने लग जाता है। थोड़ा सा भी खेलता है उसको खांसी आने लग जाती है, थक जाता है, छाती से उनके अंदर आवाज़ें आने लग जाती है, साइंस साइंस की आवाज़ें आने, विस्लिंग साउंड आने लग जाती है जो दूसरे को भी सुन, सुनाई देती है, और बच्चे एकदम से बैठ जाते हैं, मुंह खोल के सांस लेने लग जाते हैं। ऐसी अगर आपको समस्या है बच्चे को तो आपको ध्यान देने की आवश्यकता है कि आपके बच्चे को हो सकता है asthma हो, या जिनका ट्रीटमेंट चल रहा है उसके बारे में भी हम बताएंगे आपको। अगर किसी भी कारणवश बच्चे को asthma हो गया है तो उसके अंदर होम्योपैथी की मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है, क्योंकि ये मेडिसिन बच्चे की इम्यूनिटी को बूस्ट करती है, बढ़ाती है, एंटी एलर्जिक का काम करती है, आपको होने वाले वायरल इन्फेक्शन या अदर जो इन्फेक्शन होते हैं उनसे बचाती है।
बच्चे की जो श्वास नली के अंदर किसी भी तरीके का इन्फ्लामेशन है, सूजन है, जैसे ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम लंबे समय से है, तो उसको ठीक करने में हेल्प करती है। यानी कि आपको हर तरीके उसकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के साथ उसकी एपेटाइट को भी बूस्ट करती है। बच्चा अच्छा खाता है तो बच्चा हेल्थी रहता है, तो ये जो asthma की कंडीशंस होती है उनको इफेक्ट नहीं करती है और बच्चा जल्दी जल्दी ही रिकवर कर जाता है। अगर आपका बच्चा बार बार इनहेलर लेगा तो उसके लंग्स वीक हो जाएंगे, जैसे जैसे वीक होते जाएंगे वैसे वैसे बच्चे का डेवलपमेंट भी इफेक्ट होगा। अब बात करते हैं कि अगर आपके बच्चे के अंदर श्वास लेने में तकलीफ हो रही है, आप दवाइयों का इस्तेमाल कर रहे हैं, पंप का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आप उसको कैसे छुड़वाएंगे? सबसे बड़ी समस्या, सबसे बड़ी क्यूरी लोगों की ये रहती है, क्योंकि आप चाहते हैं कि एक दवाई के साथ दूसरी दवाई नहीं चलाई जा सकती। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि होम्योपैथिक मेडिसिन किसी भी तरीके की पैथी की दवा के साथ आप इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका किसी भी तरीके का कोई साइड इफेक्ट या कोई एडवर्स रिएक्शंस नहीं होते हैं। तो यानी आपकी अगर कोई इन्हेलर चला रहे हैं या अदर पैथी की कोई दवाएं चला रहे हैं तो उसके साथ आप आसानी से दे सकते हैं। और आप कुछ लोगों के अंदर या बच्चों के अंदर ऐसा ही होता है कि जब उनको बच्चों में सांस में दिक्कत होती है तभी आप इन्हेलर देते हैं, यानी एसओएस देते हैं उनको। तो उसी तरीके से जैसे आपका बच्चा दिन के अंदर दो बार इन्हेलर यूज कर रहा है, तो जैसे जैसे आप होम्योपैथी मेडिसिन का इस्तेमाल करेंगे, आपका बच्चा कुछ दिनों के बाद में एक बार भी इस्तेमाल करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। कुछ दिनों के बाद धीरे धीरे और गैप बढ़ता जाएगा। ऐसे करते करते उस बच्चे का इन्हेलर या पंप छूट जाता है और वो जो आप जो दवाइयाँ दे रहे हैं उनकी भी आवश्यकता नहीं रहती है। क्योंकि ये जो दवाइयाँ होती हैं, मैंने आपको अभी बताया कि सूजन को कम करती है, आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करती है, अंदर आपकी इन्फेक्शन को बचाती है, आपकी ओवरऑल जो बॉडी स्ट्रेंथ होती है उसको बूस्ट करती है। उसकी वजह से आपकी छोटी छोटी जो दिक्कतें होती हैं आपको परेशान नहीं करती हैं, आपकी लंग्स की कैपेसिटी धीरे धीरे बढ़ने लग जाती है, बच्चा ग्रोइंग एज का होता है, इसलिए वो परमानेंटली रिकवर कर जाता है। आप सोच रहे हो कि बच्चा क्या वास्तव में परमानेंटली ठीक होगा? जी हाँ, होम्योपैथिक मेडिसिन की हेल्प से आपका बच्चा परमानेंट asthma से ठीक हो सकता है, अगर आप प्रॉपर तरीके से उन दवाइयों का इस्तेमाल करें तो। अब चलिए बात करते हैं कि होम्योपैथी के अंदर ऐसी कौन कौन सी चमत्कारिक दवाइयाँ हैं जो आपके बच्चे के asthma को ठीक कर सकती हैं। तो सबसे पहले बात करूंगा इपिकोक की। इपिकोक एक ऐसी दवा है जिन बच्चों को बहुत ज़्यादा खांसी आती है, छाती के अंदर बलगम की आवाज़ आती है, बच्चा खांसता तो खड़खड़ खड़ की आवाज़, साई साई की आवाज़ आती है छाती से। जब खांसते हैं तो कई बार कफ भी निकलता है, कई बार खांसते खांसते उनको वोमिट आ जाती है, उल्टी आ जाती है। ऐसी अगर समस्या है बच्चे को इपिकोक थर्टी पावर का इस्तेमाल किया जा सकता है। छोटे बच्चे को दो से तीन बूंद आप दे सकते हैं, बड़े बच्चे हैं उनको चार से पाँच बूंद गुनगुने पानी के अंदर दिन में तीन से चार बार इस्तेमाल कीजिएगा, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। सेकेंड मेडिसिन जिसके बारे में हम डिस्कस करना चाहेंगे फ्रेंड्स वो है स्पोंजिया। अगर बच्चे में कई बार ये देखा जाता है कि asthma की शिकायत के साथ बहुत तेज़ तेज़ खांसी आती है, बहुत सूखी खांसी आती है, ऐसा लगता है कि पूरी छाती बज रही है, उस कंडीशन के अंदर आप स्पोंजिया थर्टी पावर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी भी आप जो इपिको की डोज बताई उसी तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। थर्ड नंबर की जो टॉप लीडिंग मेडिसिन में आती है दोस्तों, नेट्रम सल्फ। कई बार हम देखते हैं कि हमारी जो लोकेलिटी होती है वहाँ पर ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, ठंड का मौसम होता है, टेम्परेचर वेरिएशंस ज़्यादा होते हैं, तो उनके अंदर सबसे बेस्ट मेडिसिन है नेट्रम सल्फ। नेट्रम सल्फ आपकी अगर कंटिन्यू यूज़ करेंगे तो धीरे धीरे बच्चे की जो asthma की टेंडेंसी है वो धीरे धीरे उससे हटता जाएगा और धीरे धीरे आसानी से पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा। आपको बार बार खांसी आ रही है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, थोड़ा सा एग्जर्शन करते हैं उसको खांसी आती है, तो उस कंडीशन में नेट्रम सल्फ सिक्स एक्स पावर का इस्तेमाल करें। छोटे बच्चों के अंदर दो दो गोली दिन में तीन बार चूसने के लिए दे सकते हैं, बड़ों बच्चों के अंदर चार चार गोली दिन में तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं। एक मेडिसिन और डिस्कस करना चाहूँगा आपके साथ asthma से रिलेटेड, वो है सेम्बुकस। तो बिल्कुल छोटे बच्चे होते हैं उनमें asthma की शिकायत होती है, साथ में उनका नाक बंद हो जाता है, रात को बच्चे ज़्यादा परेशान करते हैं, बार बार उनको सांस लेने में तकलीफ होती है तो उठ बैठ जाते हैं, ये बैठ जाते हैं वो मुंह से सांस लेना स्टार्ट कर देते हैं, बहुत तेज तेज़ी के साथ आना स्टार्ट, सांस स्टार्ट आना हो जाता है उनको, छोटे छोटे सांस आते हैं। तो अगर ऐसी समस्या तो सेम्बुकस थर्टी पावर का इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके अलावा बहुत सारी ऐसी मेडिसिन आती हैं जो बच्चों के asthma में काम आती है। अगर आप चाहते हैं आपके बच्चे को asthma की शिकायत है, आप परामर्श लेना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा अपॉइंटमेंट लेकर कंसल्ट भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, क्योंकि उससे आप हमारे को मोटिवेशन प्रदान करते हैं। तो मिलते हैं नई जानकारी नई वीडियो के साथ। धन्यवाद फ्रेंड्स।